नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ 8564880530, 9696066089, 7523864455 यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
Hello friends, welcome to study for civil services. दोस्तों, उत्तराखंड pcs की test series का ये सेक्शनल टेस्ट 10 है और यहाँ पर हम लोग उत्तराखंड से रिलेटेड इतिहास के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। टोटल 50 क्वेश्चंस यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे, लेकिन अगर आप ध्यान से दे-, देखेंगे तो आपको टोटल 100 क्वेश्चन मिल जाएंगे क्योंकि हर क्वेश्चन के दो पार्ट हैं। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है as far as UKPSC is concern. So let's start. पहला क्वेश्चन है यहाँ पर फ्रेंड्स कि when was the Garhwal Congress Committee formed? Who among the following has helped in the formation of Garhwal Congress Committee? Garhwal Congress Committee का गठन कब किया गया? तो गढ़वाल कांग्रेस कमेटी, इससे पहले भी क्वेश्चन आ चुके हैं, ध्यान रखिएगा। गढ़वाल कांग्रेस कमेटी का गठन 1918 में किया गया था, 1918 में। और किसके द्वारा किया गया था? तो तीन नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, बैरिस्टर मुकुंद लाल, है ना, उसके बाद है इसमें अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा। दो नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, बैरिस्टर मुकुंद लाल और अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा। तो ये आपको दो नाम याद रखने होंगे। अब आप ऑप्शन देख सकते हैं, सी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, पहले क्वेश्चन का। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन हमारे पास question number 2, when was the Kumaon Parishad established? Kumaon Parishad की स्थापना कब की गई? पहला पार्ट है क्वेश्चन का है। और निम्नलिखित में से किसे कुमाऊं परिषद के प्रथम अध्यक्ष के रूप में चुना गया? तो ध्यान रखिएगा, कुमाऊं परिषद की स्थापना 1916 में की गई थी, 1916 में। और किसके द्वारा की गई थी? तो गोविंद वल्लभ पंत, गोविंद वल्लभ पंत, हरगोविंद पंत, हरगोविंद पंत और उसके बाद बद्री दत्त पांडे, बद्री दत्त पांडे। ये तीन नाम आपको याद रखने हैं, गोविंद वल्लभ पंत, हरगोविंद पंत और बद्री दत्त पांडे। इन तीनों लोगों ने मिलकर के 1916 में कुमाऊं परिषद की स्थापना की थी। और कुमाऊं परिषद के जो फर्स्ट प्रेसिडेंट थे, ध्यान रखिएगा, पहले अध्यक्ष का नाम था जयदत्त जोशी, जय दत्त जोशी। ठीक है, तो कुमाऊं परिषद की स्थापना हुई थी आपकी 1916 में और इसके जो पहले अध्यक्ष थे उसका, उनका नाम था जयदत्त जोशी। किस, किनके द्वारा स्थापना की गई? तो गोविंद वल्लभ पंत, हरगोविंद पंत और बद्री दत्त पांडे। बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पर कि who among the following had established an organisation named Happy Club. Happy Club की स्थापना किसने की थी 1903 में? और इसी में दूसरा पार्ट है क्वेश्चन का कि after returning from South Africa Gandhi had gone on a visit to, Gandhi ji Uttarakhand में साउथ अफ्रीका से लौटने के बाद 1916 में कहाँ पर विजिट करने गए थे, यात्रा करने गए थे। तो ध्यान रखिएगा जो पहला पार्ट है क्वेश्चन का कि हैप्पी क्लब की स्थापना 1903 में किसने की थी, तो हैप्पी क्लब की स्थापना पंडित गोविंद वल्लभ पंत जी ने की थी, ध्यान रखिएगा 1903 में। 1903 में पंडित गोविंद वल्लभ पंत, इन्होंने स्थापना की थी किसकी, हैप्पी क्लब की। और इसी में जो दूसरा पार्ट है क्वेश्चन का कि गांधी जी साउथ अफ्रीका से लौटने के बाद 1916 में उत्तराखंड में कहाँ विजिट करने गए थे, तो वो हो जाएगा आंसर देहरादून। ठीक है, तो उस हिसाब से आपका जो आंसर है करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। डी ऑप्शन में आप देख सकते हैं गोविंद वल्लभ पंत एंड देहरादून। तो हर क्वेश्चन में दो दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर्ड हैं और सारे आप कह सकते हैं कि प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं किसी न किसी रूप में। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा थर्ड क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है friends question number four, Mahatma Gandhi had included some of the salt satyagrahis in 1930। Mahatma Gandhi ने 1930 में कुछ नमक सत्याग्रहियों को शामिल किया था, तो कौन शामिल नहीं है? यहाँ पर जो नाम लिखे हुए हैं चार नाम, ज्योतिराम कंडपाल, माधो सिंह भंडारी, भैरव दत्त जोशी और गोरखवीर खरंग बहादुर। तो इनमें से कौन शामिल नहीं था? तो ध्यान रखिएगा जो 1930 में महात्मा गांधी ने कुछ सत्याग्रहियों को शामिल किया था उसमें माधो सिंह भंडारी नहीं थे। ध्यान रखिएगा महात्मा गांधी 1930 में साल जो सॉल्ट सत्याग्रही थे उनमें किनको शामिल किया था? एक थे आपके ज्योतिराम खंडपाल, ठीक है, पहला ऑप्शन जो आपको दिख रहा है। दूसरा नाम है इसमें भैरव दत्त जोशी जो कि आपको सी ऑप्शन दिख रहा है, और चौथा नाम है गोरखवीर खड़क बहादुर, ठीक है, तो डी ऑप्शन आपको यहाँ पर दिख रहा है। तो इस तरह से जो माधो सिंह भंडारी थे ये 1930 के सॉल्ट सत्याग्रही की लिस्ट में शामिल नहीं थे। तो फोर्थ क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? बी, माधो सिंह भंडारी। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन हमारे पास question number five. In year 1840 new district named was formed, मतलब ना 1840 में 1840 में एक नए जिले का गठन किया गया था, उसका नाम आपको बताना है। और दूसरा पार्ट है क्वेश्चन का फ्रेंड्स कि when was the non regulation province system, Uttarakhand राज्य से गैर विनियम प्रांत प्रणाली को कब समाप्त किया गया था? तो ध्यान रखिएगा सबसे पहले 1840 में जो नई डिस्ट्रिक्ट फॉर्म की गई थी उत्तराखंड में, उसका नाम था पौड़ी गढ़वाल। ये आपकी 1840 में एक नई नई डिस्ट्रिक्ट नया जिला बनाया गया था। और नॉन रेगुलेशन प्रोविंस सिस्टम गैर विनियम प्रांत प्रणाली को उत्तराखंड राज्य से कब समाप्त किया गया था? तो उसका आंसर हो जाएगा 1891। तो देख सकते हैं डी ऑप्शन हमारे यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
उसके बाद है फ्रेंड्स अगला question, question number six, Kumaon region had been divided into two districts in 1891, select the correct option related to it. अठारह सौ इक्यानवे में कुमायूं क्षेत्र को दो जिले में विभाजित कर दिया गया था। आपको बताना है कि वो कौन से दो जिले हैं। 1891 में कुमायूं को दो जिलों में विभाजित किया गया था, तो उसमें आपके दो जिले हो जाएंगे अल्मोड़ा और नैनीताल, अल्मोड़ा एंड नैनीताल। तो इस तरह से आप देख सकते हैं ए ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो, करेक्ट हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर होगा ए। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका नवाजत खान, जो कि मुगल रूलर शाहजहां के एक कमांडर थे, उन्होंने डून वैली पर कब आक्रमण किया था? और इसी में दूसरा पार्ट है कि ब्रिटिश उत्तरांचल को United Province of Agra and Oudh में कब शामिल किया गया था। मुगल शाहजहां, मुगल शासक शाहजहां के सेनापति नवाजत खान ने दून घाटी पर कब हमला किया था? ये पहला पार्ट है क्वेश्चन का, जो कि हमला किया गया था 1636 में। और सेकेंड पार्ट है क्वेश्चन का कि ब्रिटिश उत्तरांचल को आगरा और अवध के संयुक्त प्रांत का हिस्सा कब बनाया गया था? तो ये बनाया गया था आपका 1902 में। तो इस हिसाब से आप सी ऑप्शन देख सकते हैं, यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन है friends question number eight, under the leadership of which of the following revolutionary the Peshawar incident had taken place? किस क्रांतिकारी के नेतृत्व में प्रश-, पेशावर कांड हुआ था? और दूसरा पार्ट यही क्वेश्चन का कह रहा है कि पेशावर कांड किस वर्ष में हुआ था। तो ध्यान रखिएगा पेशावर जो इंसिडेंट हुआ था फ्रेंड्स, ये हुआ था आपका अप्रैल 1930 में, अप्रैल 1930 में। और इसमें जो लीडर थे वो थे आपके वीर चंद्र सिंह गढ़वाली। तो लीडर का नाम था वीर चंद्र सिंह गढ़वाली के नेतृत्व में अप्रैल 1930 में दो बटा अट्ठारह, याद रखिएगा ये क्वेश्चन इस फॉर्म में भी पूछा जा सकता है, दो बटा अट्ठारह गढ़वाल राइफल्स के जो सोल्जर्स थे, गढ़वाल राइफल्स के जो सोल्जर्स थे वो वीरचंद्र, अ, सिंह गढ़वाली के नेतृत्व में उन्होंने, आप कह सकते हैं कि अनआर्म्ड अफगान फ्रीडम फाइटर्स के ऊपर गोली चलाने से मना कर दिया था। तो इसी इंसिडेंट को पेशावर कांड के नाम से जाना गया। तो एक बार फिर से आप लोग देख लीजिए कि अप्रैल 1930 में, अप्रैल 1930 में वीरचंद्र गढ़वाली के नेतृत्व में दो बटा अट्ठारह गढ़वाली राइफल्स के जो सोल्जर्स थे, है ना, उन्होंने अनआर्म्ड अफगान फ्रीडम फाइटर्स, निहत्थे जो अफगानी फ्रीडम फाइटर्स थे, उनके ऊपर गोली चलाने से मना कर दिया था। तो इसी इंसिडेंट को, अ, आप कह सकते हैं पेशावर इंसिडेंट के नाम से जाना जाता है। तो इस हिसाब से सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
इसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन हमारे पास question number nine, Who among the following was the main accused in Gadodia store डकैती? गड़ोदिया स्टोर डकैती कांड के मुख्य आरोपी का आपको नाम बताना है और ये भी बताना है अगले पार्ट में क्वेश्चन के कि गड़ोदिया स्टोर डकैती कांड कब हुआ था। तो ये क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है, ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। गड़ोदिया स्टोर डकैती जो केस था ये आपका 1930 में हुआ था, ध्यान रखिएगा सबसे पहले। और इसके जो मेन अक्यूज थे वो कौन थे? भवानी सिंह रावत। भवानी सिंह रावत। तो इस तरह से आप देख सकते हैं 1930 भवानी सिंह रावत, आपका डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर होगा डी। उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन हमारे पास question number ten, who among the following had established Gandhi Ashram in 1937? 1937 में गांधी आश्रम की स्थापना किसने की थी? तो फ्रेंड्स शांतिलाल त्रिवेदी, याद रखिएगा शांतिलाल त्रिवेदी, इन्होंने 1937 में गांधी आश्रम की स्थापना की थी। और ये स्थापना कहाँ पर की थी ये भी आपसे पूछा जा रहा है अगले पार्ट में क्वेश्चन में कि in which of the following district of Uttarakhand the Gandhi Ashram was established. तो शांतिलाल त्रिवेदी ने 1937 में गांधी आश्रम की स्थापना अल्मोड़ा उत्तराखंड में की थी, ध्यान रखिएगा अल्मोड़ा उत्तराखंड में की थी। तो इस हिसाब से हमारा बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं टेंथ का बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है friends question number 11, when was the battle of Dunagiri fought? Battle of Dunagiri कब लड़ा गया? और इसी में अगला पार्ट है क्वेश्चन का कि जो बैटल ऑफ, अ, का कपरौली, बैटल ऑफ कपरौली कब लड़ा गया? तो नाम थोड़े से यहाँ पर, अ, उत्तराखंड ओरिजिन के ही हैं। तो बैटल ऑफ दूनागढ़ और बैटल ऑफ कपरौली, तो ये पहला बैटल जो था आपका दूनागढ़ का बैटल, ये आपका 1743 में लड़ा गया था, ध्यान रखिएगा 1743 में। और बैटल ऑफ कपरौली जो था ये आपका 1785 में लड़ा गया था, ठीक है। तो 1743 और 1785 ए ऑप्शन आपका बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। देखिए ये बैटल्स के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, अब ये क्वेश्चन आपको मैच दी फॉलोइंग में भी पूछ सकते हैं कि एक तरफ सारे बैटल लिख दें और दूसरी तरफ उनके ईयर लिख दें। तो बैटल ऑफ दूनागढ़, दूनागिरी ये आपका 1743 और बैटल ऑफ कपरौली ये आपका 1785, ए ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12। फिर आपको बैटल का ये क्वेश्चन मिल रहा है कि नालागढ़ का युद्ध, और आपका इसी में दूसरा क्वेश्चन है कि जोशियानी का कांड कब हुआ था। तो नालागढ़ का युद्ध, बैटल ऑफ नालागढ़ और Joshiani incident had taken place in which year. तो आप कह सकते हैं कि नालागढ़ का युद्ध हुआ था 1814 में और जोशियानी इंसिडेंट जो हुआ था, ध्यान रखिएगा, ये आपका हुआ था 1785 में। एक चीज और याद रखिएगा कि जो नालागढ़ का युद्ध है इसको कई बार बैटल ऑफ खलंगा के नाम से भी जाना जाता है, बैटल ऑफ खलंगा। तो बैटल ऑफ खलंगा पूछे या नालागढ़ का युद्ध पूछे, आपको 1814 याद रखना है, 1814 में होता है और जोशियानी इंसिडेंट आपका हुआ था 1785 में।
उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख लेते हैं friends. The battle of Gananath was fought between British and Gorkha hero. आपसे पूछा जा रहा है कि गणनाथ का युद्ध ब्रिटिश और किस गोरखा हीरो के हीरो के बीच में लड़ा गया था, और साथ ही में दूसरा पार्ट है क्वेश्चन का कि गणनाथ की लड़ाई कब लड़ी गई थी। ठीक है, तो दो क्वेश्चन है यहाँ पर। पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, सबसे पहले तो आप ध्यान रखिए कि बैटल ऑफ गणनाथ जो है ये आपका 1815 में लड़ा गया था, 1815 में। और जो गणनाथ की लड़ाई हुई थी ये ब्रिटिश अंग्रेजों और गोरखा हीरो हस्ती दल, है ना, हस्ती दल चौतरैया, नाम याद रखिएगा, हस्ती दल चौतरैया, हस्ती दल चौतरैया। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 1815 और हस्ती दल चौतरैया, ए ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन हमारे पास question number 14, battle of Almora कब और किनके बीच में लड़ा गया था? ये दो क्वेश्चन बने हुए हैं। तो पहला पार्ट जो है क्वेश्चन का कि बैटल ऑफ अल्मोड़ा कब लड़ा गया था, ध्यान रखिएगा ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अप्रैल 1815, 27 अप्रैल 1815 को आपका बैटल ऑफ अल्मोड़ा लड़ा गया था। और किसके किसके बीच में लड़ा गया था, तो ध्यान रखिएगा कोलोनल गार्डनर और बाम शाह थापा। कोलोनल गार्डनर जो इसमें नाम दिया गया है गार्डनर और बाम शाह थापा, बाम शाह थापा। तो इस हिसाब से आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, 1815 और बाम शाह थापा। उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है question number 15, when was the battle of Dudholi fought? Dudholi का जो युद्ध हुआ था, या इसको दुधोली भी कह सकते हैं कि दुधोली का युद्ध कब लड़ा गया था, तो 1703, ध्यान रखिएगा 1703 में आपका दुधोली का युद्ध लड़ा गया था। किसके बीच में? ज्ञानचंद्र और फतेह शाह। ठीक है, तो ज्ञानचंद्र और फतेह शाह, बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अगला पार्ट है क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 में क्या कह रहा है, battle of Langurgarh. Battle of Langurgarh कब और किनके बीच में लड़ा गया, तो 1791 में ध्यान रखिएगा लंगूरगढ़ का युद्ध प्रद्युम्न शाह और गोरखास के बीच में लड़ा गया था। तो 1791 Pradyumna Shah and Gorkhas, D option आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर 17 है, which of the following battle was fought between Sikh Guru Guru Gobind Singh and Fateh Shah. Sikh Guru Guru Gobind Singh और फतेह शाह के बीच में कौन सा युद्ध लड़ा गया था, तो नाम याद रखिएगा battle of Bhangadi. Battle of Bhangadi आपका बी ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। तो बैटल ऑफ भंगाड़ी सिख गुरु गुरु गोविंद सिंह और फतेह शाह के बीच में लड़ा गया था, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
इसके बाद है फ्रेंड्स अगला question, question number 18, in which of the following districts of Uttarakhand the cantonment had first been established. जो कंटोनमेंट है उत्तराखंड के निम्नलिखित में से किस जिले में सबसे पहले छावनी की स्थापना की गई थी? तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। अल्मोड़ा जो कंटोनमेंट था या जो अल्मोड़ा छावनी थी, इसकी स्थापना हुई थी 1815 में। उसके बाद फ्रेंड्स नैनीताल छावनी, इसकी स्थापना हुई थी 1841 में। जो देहरादून छावनी है, देहरादून कंटोनमेंट, उसकी स्थापना हुई थी 30 ऑफ नवंबर 1814। और जो रुड़की छावनी है, इसकी स्थापना हुई थी सबसे बाद में 1853 में। तो आपसे पूछा गया था कि सबसे पहले किस छावनी की स्थापना हुई, तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 18 का। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19 कि निम्नलिखित छावनियों को उनके कालानुक्रम में व्यवस्थित करना है आपको कि cantonments in the chronological order. आपको तीन कंटोनमेंट्स दिए गए हैं। चकराता कंटोनमेंट, चकराता कंटोनमेंट की स्थापना हुई थी 1866 में। उसके बाद है आपका रानीखेत कंटोनमेंट, जिसकी स्थापना हुई थी 1871 में। उसके बाद है लैंसडाउन कंटोनमेंट, जो कि आपकी स्थापना किया, इसकी स्थापना की गई थी 5 मई 1887। तो इस हिसाब से आप देखेंगे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 19 का ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। उसके बाद है friends question number 20, where was the British Imperial Forest School founded? British Imperial Forest School की स्थापना कहाँ की गई थी? और ये भी आपसे पूछा जा रहा है अगले पार्ट में क्वेश्चन में कि इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी। तो ध्यान रखिएगा British Imperial Forest School, British Imperial Forest School, इसकी स्थापना हुई थी आपकी 1878 में, 1878 में डेट्रिच ब्रेंडिस के द्वारा, डेट्रिच ब्रेंडिस के द्वारा 1878 में देहरादून में ब्रिटिश इंपीरियल फॉरेस्ट स्कूल की स्थापना की गई थी। तो इस हिसाब से हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ध्यान रखिएगा देहरादून और डेट्रिच ब्रेंडिस। और कब हुई थी तो ये आपका हो जाएगा 1878 में, ठीक है। उसके बाद है फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21। अगला क्वेश्चन है कि गोपेश्वर गढ़वाल त्रिशूल शिलालेख, गोपेश्वर गढ़वाल त्रिशूल इंस्क्रिप्शन में चार किंग्स का या चार नरेशों का नाम उल्लिखित है, मेंशन है। आपको बताना है कि उनमें से सबसे शक्तिशाली राजा कौन था, ठीक है। तो आप देख सकते हैं जो नीचे आपको ऑप्शन दिए गए हैं यही चार नाम मेंशन है, जिसमें आप कह सकते हैं स्कंदनाग, गोपीनाथ, विभुनाग और अशुनाग। तो इनमें सबसे शक्तिशाली थे आपके गोपीनाथ, नाम याद रखिएगा गोपीनाथ, जो कि आपके गोपेश्वर गढ़वाल त्रिशूल इंस्क्रिप्शन के सबसे शक्तिशाली शासक थे। तो बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद है friends question number 22, Who among the following ruler has considered to be the most powerful ruler of Naga dynasty? Naga dynasty के किस शासक को सबसे शक्तिशाली शासक माना जाता था? तो गणपति नाग, सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गणपति नाग नागा डायनेस्टी के सबसे शक्तिशाली रूलर माने जाते थे, most powerful, powerful ruler of Naga dynasty. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, पनवार वंश में प्रचलित कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण शब्दावलियाँ यहाँ पर लिखी गई हैं और आपको बताना है कि कौन सा सही मिलान है। करेक्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर ढूंढना है, ध्यान रखिएगा। तो पहला लिखा हुआ है किंग, किंग को नरेश कहा जाता था, जो कि बिल्कुल गलत है, किंग को राजभर कहा जाता था, ठीक है। उसके बाद supreme officer of the king जो था उसको मुख्तार नहीं कहते थे, उसको नरेश कहते थे। और supreme minister of the state जो था उसको राजभर ना कह के उसको मुख्तार के नाम से जाना जाता था, ठीक है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट है। जो एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ परगना होता था, परगना का जो प्रशासक था उसे थोकदार कहा जाता था, ध्यान रखिएगा। डी ऑप्शन हमारे यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। बाकी सारे आपको अब पता चल गए हैं कि कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें। तो क्वेश्चन नंबर 23 का डी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। फिर से आपका वही क्वेश्चन पूछा रहा है क्वेश्चन नंबर 24 में कि पनवार डायनेस्टी से संबंधित कुछ शब्दावलियां यहाँ पर लिखी गई हैं और आपको सही मिलान बताना है कि कौन सा करेक्ट ऑप्शन है। तो पहला लिखा हुआ है कि स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ परगना जो था उसे पाती कहते थे, जो कि बिल्कुल सही है। करेक्ट ऑप्शन ये आपको ढूंढना था, लेकिन हम ये भी देख लेते हैं कि बाकी के ऑप्शन गलत क्यों हैं। People who used to sew clothes, जो लोग वस्त्र सिलते थे उन्हें ओझी कहते थे या औझी कहते थे, ध्यान रखिएगा। जू, जूलिया नहीं कहते थे, उन्हें औझी या ओझी कहते थे, ठीक है। ओ औझी ये वाला ऑप्शन जो आपको यहाँ पर दिख रहा है, और इसी में आप कह सकते हो कि ऐसे भी इसे लिखा जाता है ओझी, ठीक है। उसके बाद people who use to make liquor, जो लोग शराब बनाते थे उन्हें कलाल कहा जाता था। और largest unit of land measurement, land measurement की जो यूनिट थी उसे जूलिया कहा जाता था, ठीक है। तो इस हिसाब से हम देखते हैं ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है। उसके बाद friends question number 25, what do you understand by one तिमासी। एक तिमासी से आप क्या समझते हैं? तो ध्यान रखिएगा एक तिमासी में आपका 10 टका होता था, एक तिमासी जो था ये आपका 10 टका के बराबर होता था। और वन गढ़वाली रुपी जो होता था ये आप कह सकते हैं टोटल इसमें 40 टका होते थे, ठीक है। एक गढ़िया, एक गढ़वाली रुपए में टोटल 40 टका होते थे। ये आपके पनवार डायनेस्टी से ही रिलेटेड थे, जो करेंसी चलती थी वहां पर। और जो वन तिमासी था उसको आप कह सकते हैं 10 टका के बराबर वो होता था। तो इस हिसाब से फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर जो 25 है उसका आंसर हो जाएगा सी। सी ऑप्शन हमारा यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है question number 26, Kotalgarh fort, Chandal Kot fort और गोरौल चौड़ फोर्ट। तो मतलब चार किलों के नाम आपको दिए गए हैं, कोटलगढ़ का किला, चंडल कोट का किला, गोरल चौड़ का किला। आपसे पूछा जा रहा है कि उत्तराखंड के किस जिले में मौजूद है, ध्यान से आप इसको देखिएगा, चंपावत जिला। चंपावत जिले में आपके कोटलगढ़ फोर्ट या फिर चंदल कोट फोर्ट और गोरल चौड़ फोर्ट मौजूद हैं। तो बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 26 के लिए।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 27 है आपका कि इनकरेक्ट ऑप्शन आपको खोजना है। एक तरफ आपके प्रिंसली स्टेट्स लिखे हुए हैं और दूसरी तरफ ईयर ऑफ लैंड सेटलमेंट, भूमि बंदोबस्त का वर्ष लिखा हुआ है। तो कुमायूं जो प्रिंसली स्टेट था उसमें जो ईयर ऑफ लैंड सेटलमेंट था वो आपका 1815 टू 1816 था, जो कि बिल्कुल सही है। जो गढ़वाल प्रिंसली स्टेट था उसका जो लैंड सेटलमेंट ईयर था ये था आपका 1816, और जो टेहरी गढ़वाल हम कहते हैं उसका लैंड सेटलमेंट ईयर था 1823। तो सारे ही ऑप्शन यहाँ पर करेक्टली मैच्ड हैं, तो इस तरह से हमारा राइट आंसर हो जाएगा D, none of the above. ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28। इसमें आपको इनकरेक्ट ऑप्शन का चयन करना है। इनकरेक्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर ढूंढना है। पहला ऑप्शन लिखा हुआ है कि Gorkhas had conquered Kumaon in 1795 AD, जो कि पहला ही ऑप्शन गलत लिखा हुआ है। ये आपका होगा 1790 एडी। जो गोरखास थे उन्होंने कुमायूं को कॉन्कर किया था 1719 एडी में। बाकी सारे ऑप्शन करेक्ट लिखे हुए हैं, तो इस इनकरेक्ट ऑप्शन ही आपको ढूंढना था। ए ऑप्शन हमारा आंसर, आंसर हो जाएगा। The Gorkhas had conquered Garhwal in 1804 AD, जो कि बिल्कुल सही है। Gorkhas reign has lasted from 1790 AD to 1815 AD. तो आप देखेंगे दूसरा और तीसरा ऑप्शन तो बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है, तो पहला ऑप्शन हमारा इनकरेक्ट है। यहाँ पर आपका 1795 ना करके होगा 1790 एडी। इसके बाद है अगला क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर 29। The tenure of Gorkha soldiers was of 1 year. जो गोरखा सोल्जर्स होते थे उनका जो कार्यकाल था वो एक साल का होता था, ध्यान रखिएगा। And the government of Nepal had given the title of Kaji to Amar Singh Thapa. Amar Singh Thapa को नेपाल गवर्नमेंट ने काजी का टाइटल दिया था। तो इस हिसाब से हमारा बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अमर सिंह थापा और एक साल। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30। यहाँ पर आपको करेक्ट ऑप्शन का चयन करना है, ध्यान रखिएगा। आपको ये करेक्ट पूछा जा रहा है, इनकरेक्ट। अब ये क्वेश्चन नंबर 30 में थोड़ा सा करेक्शन है, ध्यान रखिएगा। ये सारे ही ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट लिखे हुए हैं, ठीक है। तो यमुनोत्री टेम्पल आपका आ, कट्यूरी स्टाइल में बना हुआ है, गंगोत्री टेम्पल राजस्थानी या कट्यूरी स्टाइल में बना हुआ है, वागनाथ टेम्पल आपका नागर स्टाइल में और अनुसुईया टेम्पल आपका कट्यूरी स्टाइल में। तो सारे ही ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट लिखे हुए हैं, ध्यान रखिएगा। तो ये एक करेक्शन भी था। क्वेश्चन नंबर 31 में देख लेते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर भी आपको इनकरेक्ट पूछा जा रहा है, ध्यान रखिएगा। एक तरफ टेम्पल्स लिखे हुए हैं मंदिर, और दूसरी तरफ की वो किस स्टाइल में बने हुए हैं। तो फ्रेंड्स जो रेणुका टेम्पल है ये आपका चंपावत नागर स्टाइल में बना हुआ है, जो कि बिल्कुल सही लिखा हुआ है। आपको इनकरेक्ट ढूंढना है तो पहला तो ऑप्शन हो नहीं सकता क्योंकि ये करेक्ट लिखा हुआ है। मकर वाहिनी टेम्पल ये आपका हरिद्वार द्रविडियन स्टाइल में बना हुआ है, ये भी करेक्ट लिखा हुआ है। और महारुद्रेश्वर टेम्पल ग्रुप जो था ये आपका फंडसा स्टाइल में बना हुआ है, जो कि बिल्कुल सही है। तीनों ही ऑप्शन आपका ए बी सी करेक्ट है, तो डी ऑप्शन आपका इनकरेक्ट लिखा हुआ है। क्यों? क्योंकि महासु मठ जो टेम्पल है ये आपका मुगल स्टाइल में ना होकर कहाँ कैसी स्टाइल में है, नागर स्टाइल में, नागर स्टाइल। तो डी ऑप्शन हमारा इनकरेक्ट लिखा हुआ है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर 31 का आंसर हो जाएगा डी। क्यों? क्योंकि ये मुगल स्टाइल ना होकर के क्या होगा, नागर स्टाइल। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 32।
When had the Raja Suchet Singh got build the Chandi temple located in Haridwar? Raja Suchet Singh ने हरिद्वार स्थित चंडी मंदिर का निर्माण कब करवाया था? तो चंडी मंदिर का निर्माण अठारह ईस्वी में किया गया था राजा सुचेत सिंह के द्वारा, जो कि हरिद्वार में मौजूद है, हरिद्वार में। तो लोकेशन भी ध्यान रखिएगा, हरिद्वार में आपका चंडी मंदिर स्थित है। उसके बाद है अगला पार्ट क्वेश्चन का कि the Jageshwar temple group had been built during the reign of which of the following dynasty. तो कट्यूरी डायनेस्टी के काल में आप कह सकते हैं जगेश्वर टेंपल ग्रुप बनाया गया था। तो कट्यूरी, ठीक है, या फिर इसको कत्यूरी राजवंश भी आप कह सकते हैं। तो 1866 और कत्यूरी राजवंश, तो बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 32 का। अगला क्वेश्चन है question number 33, select the correct option among the following. आपको करेक्ट ऑप्शन का चयन करना है। रिनोवेशन ऑफ बगनाथ टेम्पल, इसका रिनोवेशन कराया था लक्ष्मी चंद ने, जो कि बिल्कुल सही लिखा हुआ है। तो बाकी ऑप्शंस में क्या गलत है देख लेते हैं। कंस्ट्रक्शन ऑफ गोपीनाथ टेम्पल, ये आपका गणपति नागा के द्वारा करा गया था, रुद्राचंद गलत लिखा हुआ है यहाँ पर। तो कंस्ट्रक्शन ऑफ गोपीनाथ टेम्पल क्या हो जाएगा, गणपति नागा। उसके बाद लिखा हुआ है कि कंस्ट्रक्शन ऑफ जोशी मठ नारसिंह टेम्पल, तो जोशी मठ नारसिंह टेम्पल का जो कंस्ट्रक्शन था वो आपका बसंत देव के द्वारा कराया गया था, ध्यान रखिएगा, इसका हो जाएगा बसंत देव। और establishment of Thal Pithoragarh Shiv temple, इसका एस्टेब्लिशमेंट कराया गया था रुद्रचंद्र के द्वारा। बसंत देव नहीं होगा यहाँ पर, यहाँ पर होगा रुद्र चंद्र, ठीक है। तो इस हिसाब से हम देख सकते हैं कि ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है, बाकी सारे गलत मिलान है। क्वेश्चन नंबर 34 में देख लेते हैं फ्रेंड्स, आपको करेक्ट ऑप्शन का ही चयन करना है। क्वेश्चन नंबर 34 में पहला लिखा हुआ है कि construction of Mundala Dev temple in Almora, तो ये आपका अर्जुन देव के द्वारा कराया गया था, अर्जुन देव के द्वारा। Construction of Nagnath temple in Champawat, ये आपका कराया गया था कीर्ति चंद के द्वारा। और construction of Vineshwar temple in Almora, तो ये बिल्कुल सही लिखा हुआ है, कल्याण चंद, सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा। डी ऑप्शन में क्या गलत है, construction of sun temple of Paleti, तो ये आपका कल्याण वर्मन हो जाएगा, ठीक है। तो इस हिसाब से देखिए सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है, बाकी सारे ऑप्शन गलत मिलान है, आपको करेक्ट ऑप्शन का चयन करना था। तो क्वेश्चन नंबर 34 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, C, construction of Vineshwar temple in Almora, Kalyan Chand. अगला क्वेश्चन है question number 35, who among the following had got the contract system abolished in Uttarakhand. Uttarakhand में आप कह सकते हैं ठेकेदारी प्रथा को किसने समाप्त किया था, तो हेनरी रैमसे, हेनरी रैमसे ने उत्तराखंड में कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम या आप कह सकते हैं ठेकेदारी प्रथा को समाप्त किया था 1858 में। तो ईयर भी याद रखिएगा, नाम भी याद रखिएगा, हेनरी रैमसे 1858, बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 35 का।
अगला क्वेश्चन है question number 36, when was the battle of Panugarh fought? Panugarh का युद्ध कब लड़ा गया था? और दूसरा क्वेश्चन है इसी में कि when and where was the Salam Satyagraha taken place? Salam Satyagraha कब और कहां पर हुआ था? तो पानूगढ़ का युद्ध लड़ा गया था आपका 1605 में, 1605 में, और सलाम सत्याग्रह जो हुआ था ये आपका अल्मोड़ा में हुआ था, ध्यान रखिएगा अल्मोड़ा में हुआ था 25 अगस्त 1942 को, ठीक है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं 1605, अ, 1942 और अल्मोड़ा, डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है question number 37, at where was the Kuli Bazar rebellion first taken place? Kuli Bazar rebellion या कुली बेगार विद्रोह, बेगार आप कह सकते हैं, बाजार इसको ना पढ़िएगा, कुली बेगार जो विद्रोह था ये पहले, सबसे पहले कहाँ हुआ था? तो कुली बेगार विद्रोह आप कह सकते हैं लोहाघाट मिलिट्री कंटोनमेंट में हुआ था 1840 में, सबसे पहले लोहाघाट मिलिट्री कंटोनमेंट 1840 जो कुली बेगार रिबेलियन था, ठीक है। तो ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद है friends question number 38, who among the following was the king of Kumaon during the third battle of Panipat? Panipat की तीसरी लड़ाई कब हुई थी? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप लोग बताएं। आपसे यहाँ पूछा जा रहा है कि कुमायूं का राजा उतने टाइम कौन था जब तीसरा बैटल हुआ था पानीपत का, तो नाम याद रखिएगा दीपचंद, दीपचंद ये आपके कुमायूं के राजा थे। और फिर लिखा है कि बैटल ऑफ कुशलपुर फोर्ट या फिर आप कह सकते हैं खुशालपुर का युद्ध कब लड़ा गया था, तो 1793, 1793 खुशालपुर का युद्ध 1793 में लड़ा गया था और दीपचंद राजा थे आप कह सकते हैं कुमायूं रीजन के थर्ड बैटल ऑफ पानीपत के दौरान। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है question number 39, who among the following had founded Stowell press, और स्टोवॉल प्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो किसने, अ, स्थापित किया था और स्थापना कब हुई थी? तो आप कह सकते हैं गिरजा प्रसाद नैथानी, गिरजा प्रसाद नैथानी ने 1912 में स्टॉल प्रेस की स्थापना की थी, ठीक है। तो बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है question number 40, image of blue coloured rock have been obtained from, uh, Hudli site. तो आपसे पूछा जा रहा है कि हुडली साइट उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है, और इसी में दूसरा पार्ट है क्वेश्चन का कि who among the following ruler had appointed Daud Khan as his general. Daud Khan को अपना कमांडर या जनरल किसने नियुक्त किया था? तो दो क्वेश्चन है यहाँ पर। तो सबसे पहले जो आपकी हुडली साइट है, जहां पर अभी हाल ही में आप कह सकते हैं नीले रंग के शैल चित्र प्राप्त किए गए हैं, यह आपका उत्तरकाशी में मौजूद है और देवी चंद ने अपना कमांडर दाऊद खान को नियुक्त किया था। तो डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है question number 41, when had the demand for separate state of Uttarakhand been made? 1938 में, याद रखिएगा 1938 में सबसे पहले सेपरेट स्टेट, अ, उत्तराखंड की डिमांड, अ, अराइज हुई थी। तो एग्जैक्ट डेट आप कह सकते हैं 5 मई 1938 को एक सेपरेट स्टेट की मांग की गई थी। और फिर इसी में अगला पार्ट है क्वेश्चन का कि उत्तराखंड टी कमेटी कब स्टेब्लिश की गई थी, तो ये आपकी स्टेब्लिश हुई थी 1834 में। तो इस हिसाब से हमारा ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 41 का।
उसके बाद है अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42। आपको यहाँ पर इनकरेक्ट ऑप्शन का चयन करना है। करेक्ट इनकरेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सबसे पहले पॉइंट आउट क्या कीजिए कि इनकरेक्ट पूछा गया है आपसे। तो गंगा सेना रिबिलियन ये आपका 1947 में हुआ था, जो कि बिल्कुल सही है। एस्टेब्लिशमेंट ऑफ कुली एजेंसी ये आपका नाइनटीन एटी, ए, 1908 में हुआ था, ये भी एकदम करेक्ट लिखा हुआ है। गढ़वाल यूनियन की स्थापना ये आपकी 1901 में हुई थी, 1901 में, 1901 याद रखिएगा। Establishment of Garhwal union, Garhwal union की स्थापना 1901 में हुई थी। तो आपका देखिए सी ऑप्शन इनकरेक्ट लिखा हुआ है और आपसे इनकरेक्ट ऑप्शन ही पूछा जा रहा है, तो सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है question number 43, when was the, uh, Garhwal regiment founded? Garhwal regiment कब फाउंड किया गया था? तो 1887 में फाउंड किया गया था, 5 मई 1887 में, ठीक है। और उसके बाद इसी में अगला पार्ट है क्वेश्चन का कि कुमायूं आयरन वर्क्स ये कब फाउंड किया गया था? अ, कुमायूं आयरन वर्क्स, तो इसकी स्थापना हुई थी 1862 में। तो इस हिसाब से ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, 1887 और 1862। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 44, Who among the following had founded Hill Motor Transport Company? Hill Motor Transport Company की स्थापना किसने की थी? तो मुंशी लाल प्रसाद टोमटा, ठीक है, मुंशी लाल प्रसाद टमटा आप कह सकते हैं। तो बी ऑप्शन आपका देखिए यहाँ पर दिख रहा है। और उसी में अगला क्वेश्चन है कि where had the Hill Motor Transport Company been founded? तो यहाँ पर बे-, मुं-, मुंशी लाल प्रसाद दो जगह दिख रहा है, अल्मोड़ा के में यहाँ पर आप कह सकते हैं कि हिल मोटर ट्रांसपोर्ट कंपनी की स्थापना हुई थी। तो डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद है अगला question, question number 45, Allahabad high court had, uh, abolished the Kuli Begar in, तो कुली बेगार को इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने कब, अ, कुली बेगार पर प्रतिबंध लगा दिया गया था? तो 1904, याद रखिएगा 1904 में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कुली बेगार पर प्रतिबंध लगा दिया था उत्तराखंड में। और इसी में पूछा जा रहा है कि in the state of Uttarakhand had been abolished 1836 by the commissioner, uh, of Kumaon. तो उतने टाइम जो स्लेवरी है, है ना, आपसे पूछा जा रहा है कि 1836 में, 1836 में स्लेरी या, स्लेवरी या दास प्रथा को उत्तराखंड से जब एबॉलिश किया गया था तो कुमायूं के कमिश्नर कौन थे? तो जॉर्ज गोवन, नाम याद रखिएगा, जॉर्ज गोवन, ये आपके कुमायूं के कमिश्नर थे। 1836 में दास प्रथा को समाप्त किया गया था इनके कार्यकाल में। और इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कुली बेगार को कब एबॉलिश किया था उत्तराखंड से? तो ये आपका एबॉलिश हुआ था 1904 में। तो इस हिसाब से आप कह सकते हैं बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट लिखा हुआ है। इसके बाद है friends question number 46, when had high court in Kirtinagar been established? Kirti Nagar में उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो 1938, कीर्ति नगर में उच्च न्यायालय की स्थापना 1938 में हुई थी। After the Tilari incident, Tilari कांड के बाद who among the following had been compared to General Dyer? Tilari कांड के बाद किसको जनरल डायर से कंपेयर किया गया? तो याद रखिएगा सबसे पहले तिलाड़ी कांड कब हुआ था? तिलाड़ी कांड हुआ था आपका 30 मई 1930 में। और इस कांड के बाद चक्रधर जुयालू, चक्रधर जुयालू को जनरल डायर से कंपेयर किया गया था। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहां पर करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 46 का।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 47, When was the London Fort established in Pithoragarh? London Fort जिसको सिंगलगढ़ भी कहा जाता है, ध्यान याद रखिएगा, सिंगलगढ़ जो लंदन फोर्ट है ये पिथौरागढ़, अ, पिथौरागढ़ में कब स्टेब्लिश किया गया था? तो 1791, 1791 में लंदन फोर्ट स्टेब्लिश किया गया था पिथौरागढ़ में। And when was the Sikh shrine named Hemkund established? जो आप कह सकते हैं सिख तीर्थ स्थल है हेमकुंड, उसकी स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 1930 में। तो इस हिसाब से ए ऑप्शन हमारा देखिए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 47 का। क्वेश्चन नंबर 48 है फ्रेंड्स कि who among the following had, uh, given the title of child of Himalayas to Govind Ballabh Pant? Govind Ballabh Pant को चाइल्ड ऑफ हिमालयाज का टाइटल किसने दिया था, है ना? हिमालय पुत्र की उपाधि किसने दी थी? तो ये उपाधि दी थी आपकी जे एल नेहरू ने, जवाहरलाल नेहरू ने। किसको? गोविंद वल्लभ पंत को। उसके बाद इसी में अगला पार्ट क्वेश्चन का कि on twenty six of January 1930 the national flag was hoisted in the whole of Uttarakhand except the princely state of. 26 जनवरी 1930 को किस रियासत को छोड़कर पूरे उत्तराखंड में राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया था? तो आप कह सकते हैं जो टेहरी प्रिंसली स्टेट था उसको छोड़ करके पूरे उत्तराखंड में तिरंगा लहराया गया था ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी 1930 को, ठीक है, जिसको आप राष्ट्रीय ध्वज भी कह सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा डी वाला ऑप्शन, ठीक है। तो 48 का क्या आंसर हो जाएगा? डी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। यहाँ पर आपसे इनकरेक्ट ऑप्शन पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन गलत लिखा हुआ है। पहला लिखा हुआ है कि स्टेब्लिशमेंट ऑफ कुमायूं काउंसिल, तो यही गलत लिखा हुआ है, 1915 नहीं होगा, यहाँ होगा 1916। कुमायूं काउंसिल या कुमायूं परिषद की स्थापना 1916 में हुई थी। बाकी ऑप्शन यहाँ पर सही लिखे हुए हैं। 1886, Jwala Dutt Joshi from the state of Uttarakhand was present in the Calcutta session of the Congress, C वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है। पहला लिखा हुआ है कि establishment of home rule league in Almora 1914, ये भी आपका करेक्ट लिखा हुआ है। लेकिन जो बी ऑप्शन है आपका, ये आपका इनकरेक्ट लिखा हुआ है। इनकरेक्ट ऑप्शन ये आपको बताना था, तो 49 का क्या हो जाएगा? बी। 49 का राइट आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है, question number 50, who among the following had translated the national song Vande Mataram into Kumaoni in 1906? किसने 1906 में नेशनल सॉन्ग वंदे मातरम को कुमायूनी लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया था? तो हरि राम त्रिपाठी, याद रखिएगा हरि राम त्रिपाठी ने 1906 में, 1906 में जो राष्ट्रीय गीत है आपका वंदे मातरम, उसको कुमायूनी लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया था। In which year Swami Vivekananda not visited to Uttarakhand? तो उत्तराखंड की विजिट पे स्वामी, स्वामी विवेकानंद 4 बार गए हैं। एक तो गए हैं 1890 में, फिर आपके गए हैं 1897 में, 1898 में और 1901 में। तो इस हिसाब से हम देख सकते हैं कि जो 1894 लिखा हुआ है इसमें विवेकानंद कभी भी उत्तराखंड की यात्रा पे नहीं गए हैं। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। Okay friend, so thank you so much for participating in this session.